एक दो साल पहले मैंने जो एक वीडियो बनाया था arena animation institute के ऊपर, काफ़ी सारे लोगों ने वो वीडियो देखा है और अभी चल भी रहा है वीडियो। तो इस पर मेरे एक सब्सक्राइबर ने जो कमेंट किया है, जो आप ऊपर देख पा रहे हो, तो इसमें जैसे मैं काफ़ी टाइम से मैं ये बोलते आ रहा हूँ लोगों को, तब तक साउथ एशिया के इंस्टीट्यूट में मत जाइए जब तक आपका टीचर का सैलरी साठ से चालीस से लेकर साठ हज़ार के बीच में ना हो। होता क्या है, ये लोग आपको काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर को बतवा बताते हैं। फॉर एग्जांपल आपको थ्री डी एनिमेटर बनना है तो उसके साथ आपको आफ्टर इफेक्ट भी सिखा देते हैं। मेरा कहने का मतलब होता है कि अगर आपको क्रिकेट का प्लेयर बनना है तो आपको सिर्फ क्रिकेट में ध्यान देना चाहिए, ना कि फुटबॉल में। प्लेयर प्लेयर होता है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो सारा गेम खेलता है। इसका मतलब है कि अच्छा प्लेयर बनने के लिए आपको एक ही गेम में ध्यान देना चाहिए। वैसा ही जैसे एनिमेशन में, अगर आपको एनिमेशन में किसी भी फील्ड में जाना है, या तो आप टू डी एनिमेटर बनो, या आप स्टोरी बोर्ड आर्टिस्ट बनो, या आप थ्री डी में थ्री डी एनिमेटर बनो। तो यही होता है। आप देखोगे कि ये जो मेरे सब्सक्राइबर ने कहा कि इनका पूरा पैसा डूब गया, तो मेरे कहने का मतलब है इंस्टीट्यूट पे जाइए, लेकिन सबसे पहले ये देखो कि आपका टीचर का सैलरी हाई होना चाहिए, जो कि मुझे लगता है कि कभी होगा भी नहीं, क्योंकि ये पूरा का पूरा सिस्टम कमाने का बैठा है। यहाँ पे क्या होता है कि सामने वाला तीन लाख देता है लेकिन उसको पंद्रह सॉफ्टवेयर गिनवा देते हैं। जो पढ़ाने वाले वो खाली आपको ट्वेल्व प्रिंसिपल खाली टूल पढ़ा रहे हैं, जो आउटपुट देना वो सिखा ही नहीं रहे हैं। बाकी आप खुद समझदार हो, मेरा काम है आपको ये चीज़ें बताना, एनिमेशन की दुनिया कैसी चलती है, कैसे पैसा कमाया जाता है और कैसे ग्रो किया जाता है, क्योंकि मैं हमेशा कहता हूँ जो दिखता है वो बिकता है। काम अच्छा है तो आपको हमेशा काम मिलेगा।